आज का टॉपिक है टंग। इसको इन छह हेडिंग्स के अंदर कवर करेंगे। Introduction पार्ट, इसकी Muscles, इसकी blood supply, nerve supply, फिर बाद में क्लिनिकल पॉइंट देखेंगे एक दो। तो सबसे पहले बात करते हैं Introduction की। तो किस काम में आती है टंग? एक तो ये बोल सकते हैं कि ओरल कैविटी का हिस्सा है, दांतों के बीच में है, फलाना ढिमका। इसके अलावा फंक्शन क्या है इसका? टेस्ट है। इसके ऊपर अपने वो होती हैं, क्या बोलते हैं उसको, पेपिला होते हैं। पेपिला क्या सेंस करते हैं? टेस्ट को सेंस करते हैं। उसके अलावा ये स्पीच में हेल्प करती है, चीविंग में हेल्प करती है, डिग्लूटिनेशन में हेल्प करती है, ऊपर की तरफ उठती है तभी बोलस नीचे जाता है। इसके अलावा अगर माउथ में कुछ है तो क्लीनिंग का भी काम करती है। ये इसके फंक्शन Introduction वाले बात हो गई। अब बात करते हैं इसके Parts की। Parts में इसके तीन ही पार्ट हैं, रूट, बॉडी और तीसरा पार्ट क्या हो गया, टिप। इसमें लिख सकते हैं कि टिप सबसे आगे वाला हिस्सा होता है, रूट सबसे पीछे वाला हिस्सा होता है जहाँ पे ये अटैच होती है, और बॉडी बीच का पूरा जो हिस्सा होता है वो बॉडी होती है। अब बात करते हैं Muscles of tongue की। तो Muscles of tongue का मैं ऐसे कोरोनल सेक्शन ले रहा हूँ, मतलब जीभ को ऐसे काट के जीभ को देख रहा हूँ। तो जीभ कैसी दिखेगी अपने को? जीभ दिखेगी ऐसे, ये बीच में फाइबर्स बैंड होता है, इधर एक मसल हुई, इधर एक मसल हुई, इधर मसल हुई, ये इधर हो गई, इधर हो गई, और इधर एक मसल हो गई और एक इधर हो गई, ठीक है। उसके अलावा ये नीचे जाके अपनी हायोइड बोन के साथ अटैच होता है। ये हो गया टंग का कोरोनल सेक्शन का डायग्राम। अब इसकी लेबलिंग कर लेते हैं, कौन सी मसल को क्या नाम देते हैं, मसल टोटल कितनी होती हैं। तो मसल होती हैं टोटल आठ मसल होती हैं, जिनमें से चार तो होती हैं इंट्रेंसिक, मतलब कि जो जीभ का फॉर्मेशन कर रही हैं, और चार होती हैं एक्सट्रेंसिक, जो कि जीभ को बाहर वाली स्ट्रक्चर से जोड़ रही हैं। तो सबसे पहले इंट्रेंसिक की बात करें तो ये जो ट्रांसवर्स दिख रही है मसल, तो एक ये दो मसल हो गई, ट्रांसवर्स मसल ट्रांसवर्सली प्रेजेंट, इसलिए इस मसल का नाम ही क्या है, ट्रांसवर्स, ट्रांसवर्स मसल। तो राइट वाली ट्रांसवर्स, लेफ्ट वाली ट्रांसवर्स, और ये इसके ऊपर है तो इसको बोल देंगे सुपीरियर, इसको बोल देंगे इंफीरियर। और ये है कौन सी, ये मसल आ रही है पीछे से आगे की तरफ, तो इस मसल का नाम क्या हुआ, लॉन्गिट्यूडनल, लेंथ वाइज, टंग के लेंथ वाइज प्रेजेंट है। तो ये क्या होगी, सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल, इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है, ये चीज़ हो गई। उसके अलावा अपनी ये मसल हो गई जीनोग्लोसल, जीनोग्लोसल मसल हो गई।
यहाँ पर एक मसल होती है, एक यहाँ पर मसल होती है, यहाँ पर होती है, यहाँ पर होती है। ये हायोइड बोन नहीं, सॉरी, ये तो बॉडी में बोला ना फाइब्रस बैंड है, तो बॉडी ऑफ टंग में ही रह गया। ये साइड वाली मसल जाती है हायोइड बोन तक, तो हायोइड बोन ऐसे होती है, ये इधर से, मतलब ये इसी का हिस्सा है। तो इन मसल के नाम क्या हो जाएंगे? इन मसल के नाम हो जाएंगे वर्टिकल मसल। तो ये अपनी लॉन्गिट्यूडनल हो गई, ट्रांसवर्स हो गई, ये हो गई वर्टिकल। तो इस मसल का नाम क्या हुआ? वर्टिकल मसल। और सेम चीज़ बाकी मसल्स की तरह कि ये भी कितनी है, दो हैं, एक लेफ्ट वाली एक राइट वाली। तो ये जो अपने को चार दिख रही हैं, ये मसल कौन सी हैं? ये जीभ की खुद की फॉर्मेशन कर रही हैं, लॉन्गिट्यूडनल, वर्टिकल, ट्रांसवर्स, और जो लॉन्गिट्यूडनल थी उसी की सुपीरियर और इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल। तो ये हो गई अपनी इंट्रिंसिक। अब देखते हैं एक्सट्रिंसिक। तो Extrinsic मसल का मतलब क्या है कि ये मसल क्या कर रही है, टंग को बाकी चीज़ों से जोड़ रही है। तो बाकी चीज़ें आसपास क्या हैं? तो ये है अपनी टंग। टंग के नीचे मैंने बताया कि यहाँ पे हाई हायोइड बोन है नीचे, तो हायोइड बोन के पास जो मसल, एक मसल हायोइड बोन के ऊपर जाएगी, एक आगे की तरफ जाएगी। आगे क्या अपनी मैंडिबल है, मैंडिबल में यहाँ पे जीन जीन्यू ट्यूबरकल होता है, तो जीन्यू ट्यूबरकल होता है एक। ऊपर की तरफ क्या है, ऊपर अपना पैलेट है, तो पैलेट की तरफ जाएगी एक, और एक पीछे जाएगी, कहाँ तक, स्टाइलॉइड प्रोसेस तक। ये हो गई क्या अपनी स्टाइलॉइड प्रोसेस। तो ये बात समझ में आई कि अपनी जो मसल है चार इंट्रिंसिक हो गई, चार Extrinsic की बात करें तो एक मसल जो कि जीभ को पैलेट के साथ जोड़ती है, तो इसका नाम हो गया पैलेटोग्लोसल। जो जीन्यू ट्यूबरकल के साथ जो जोड़ रही है उसको क्या नाम हो गया, जीनोग्लोसल। जो हायोइड बोन के साथ जोड़ रही है उसका नाम क्या हो गया, हायोग्लोसल। जो स्टाइलॉइड प्रोसेस के साथ जोड़ रही है उसका नाम क्या हो गया, styloglossus muscle. तो ये जो लाल पेन से दिख रही हैं ये सारी क्या है, Extrinsic मसल है, और चार अपनी होगी Intrinsic। अब बात करते हैं इनके फंक्शंस की। तो मसल ऑफ टंग तो अपन ने देख ली, अब इसके फंक्शन की बात करते हैं। उसके लिए मेरे को साफ करना पड़ेगा ये, तो साफ करते हैं। अपने सुपीरियर ये सारी मसल देखी, superior longitudinal, inferior longitudinal, transverse, vertical, ये क्या थी, Intrinsic मसल। और बाद में ये स्टाइलोग्लोसल, पैलेटोग्लोसल, जीनोग्लोसल, हायोग्लोसल, ये क्या हो गई अपनी Extrinsic मसल। तो इनके फंक्शन देखते हैं।
कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो क्या फंक्शन होता है बॉडी की, सॉरी टंग की क्या मूवमेंट होती है। तो सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल, तो मान लो ये मेरी जीभ ऐसे है, अब सुपीरियर लॉन्गिट्यूडनल अगर कॉन्ट्रैक्ट की तो जो इसका डोर्सम सरफेस है वो क्या हो गया, कॉनकेव हो गया। तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो क्या होगा, जो डोर्सम है, डोर्सम सरफेस जो है वो क्या हो जाएगा, कॉनकेव हो जाएगा। बात नंबर एक। जब इंफीरियर लॉन्गिट्यूडनल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो डोर्सल सरफेस क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये जीभ है, नीचे वाली मसल जो अपनी नीचे प्रेजेंट थी वो वाली अगर कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो ये ऐसे हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी तो क्या हो गया, ऊपर की साइड जो डोर्सम सरफेस है इसका वो क्या हो गया, कॉन्वेक्स हो गया। अब ट्रांसवर्स मसल, ये, ये जीभ ऐसे थी, अगर ये ट्रांसवर्स मसल अगर कॉन्ट्रैक्ट हुई तो क्या हो जाएगी, जीभ नैरो हो जाएगी, ठीक है। अब वर्टिकल मसल है, वर्टिकल मसल जो कि ऐसे प्रेजेंट है, अगर वो अगर कॉन्ट्रैक्ट हुई तो क्या हो जाएगी, जीभ फ्लैट हो जाएगी। तो ये क्या कर देगी, जीभ को ब्रॉड एंड फ्लैट कर देगी। तो फंक्शन इसका ये हो गया। तो ये अपन ने देख लिया इंट्रिंसिक के फंक्शन, अब Extrinsic के फंक्शन देखते हैं। स्टाइलोग्लोसल, तो स्टाइलॉइड प्रोसेस कहाँ थी, पीछे थी। तो पीछे थी तो जीभ को क्या करेगी, रिट्रैक्ट करेगी, और जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगी तो जीभ को पीछे खींचेगी। जो डायग्राम बनाया था मैंने ऐसे और बोला था कि ये पोस्टीरियर साइड अगर मैं मार्किंग करूँ तो ये एंटीरियर पोस्टीरियर सुपीरियर इंफीरियर था, तो पोस्टीरियर साइड में मेरा स्टाइल, स्टाइलॉइड प्रोसेस से मसल अटैच थी स्टाइलोग्लोसल, जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगी तो जीभ पीछे आएगी। ऐसे ही जब आगे वाली जो जी, जीनोग्लोसल मसल है वो जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो ये आगे की तरफ जाएगी, उसको क्या बोलते हैं, प्रोट्यूड, प्रोट्यूड। तो ये हो गया अपनी पैलेटोग्लोसल, सॉरी गलत लिख दिया, ये अपने जीनोग्लोसल है ना नीचे की तरफ, तो ये क्या करेगी, प्रोट्यूड करेगी जीनोग्लोसल। अब पैलेटोग्लोसल, पैलेटो, पैलेट कहाँ था, ऊपर था, ऊपर था पैलेट, पैलेट वाली मसल अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो क्या करेगी, जीभ को एलिवेट करेगी, एलिवेट करेगी। और वैसे ही अगर हायो, हायोड बोन नीचे थी, हायोग्लोसल नीचे थी मसल, वो जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो क्या करेगी, ये डिप्रेस करेगी टंग को, ठीक है, ये बात हुई। तो ये सारे मसल के नाम के अकॉर्डिंग और उनकी लोकेशन अगर अपने ध्यान में है तो फंक्शन अपन लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट हेडिंग क्या थी, तो नेक्स्ट हेडिंग अपनी थी blood supply. तो blood supply देखते हैं। Blood supply में दो चीज़ें हो जाएंगी, एक इसकी आर्टेरियल सप्लाई और एक इसकी हो जाएगी वेनस ड्रेनेज। तो आर्टेरियल सप्लाई इसकी मेनली जो चीफली जो सप्लाई करती है वो करती है लिंगुलर आर्टरी। लिंगुलर, लिंगुआ जो वर्ड होता है वो जीभ के लिए यूज होता है, तो लिंगुलर आर्टरी। और ऐसे ही जो वेन होती है, वेन आर्टरी को फॉलो करती है, तो उसका नाम भी क्या हो जाएगा, उसको बोलते हैं डीप लिंगुअल वेन। और ये लिंगुलर आर्टरी है किसकी ब्रांच, ये है एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की। कॉमन कैरोटिड आर्टरी दो में डिवाइड होती है, इंटरनल कैरोटिड, एक्सटर्नल कैरोटिड। तो एक्सटर्नल कैरोटिड की ब्रांच क्या है, लिंगुलर आर्टरी, ठीक है। अब बात करते हैं न-, nerve supply की, तो और दूसरी होती है सेंसरी nerve supply.
तो सेंसरी nerve supply को याद रखने के लिए ऐसे ध्यान में रखो कि मान लो ये जीभ है, तो जीभ के जो पार्ट होते हैं, इसकी बॉडी के जब पार्ट करते हैं तो ऐसे करते हैं इस तरीके से। ये क्या है, ये एंटीरियर टू थर्ड बोलते हैं इसको, एंटीरियर टू थर्ड हिस्सा, पोस्टीरियर वन थर्ड हिस्सा, और ये हो गया अपना posterior most, posterior most part. तो ये हो गए इसके जीभ के पार्ट एनाटॉमिकली। तो यहाँ पर मैं बात करूँ इसकी सेंसरी सप्लाई की, तो उसकी ट्रिक है पसंद। इसका मतलब क्या है, पाँच सात नौ दस, और यही चीज़ यहीं पे अप्लाई करनी है। पाँच और सात cranial nerve number five and seven supply करती है एंटीरियर टू थर्ड को, और जो नौवीं करती है वो किसको करती है, पोस्टीरियर वन थर्ड को, और जो दसवीं करती है वो किसको सप्लाई करती है, पोस्टीरियर मोस्ट पार्ट को सप्लाई करती है। तो ये सेंसरी सप्लाई हो गई। मोटर सप्लाई में एक बात ध्यान में रखनी है कि दो हैं इसकी, जो अपन ने डायग्राम बनाया था ऐसे, और ऊपर की तरफ कौन सी मसल बनाई थी मैंने, पैलेटोग्लोसल। तो ये बात ध्यान में रखनी है कि जो पैलेटोग्लोसल है उसकी सप्लाई होती है वेगस नर्व से, वेगस नर्व मतलब क्रेनियल नर्व नंबर दस, और उसके अलावा जो बची हुई सात मसल हैं, ये तो एक मसल हुई ना, Intrensic मसल है एक, उसके अलावा ऑल इंट्रेंसिक और बची हुई रेस्ट ऑफ Extrensic, इनको कौन सप्लाई करती है, इनको सप्लाई करती है क्रेनियल नर्व नंबर बारह। ये सप्लाई करती है किसको, सभी Muscles को। मोटर सप्लाई की बात करूं तो, और जो अपनी एक पैलेटोग्लोसल है इसको सप्लाई करती है अपनी वेगस नर्व। ये बात ध्यान में रखनी है। तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, सेंसरी को सप्लाई रख सकते हैं अपन, मतलब याद रख सकते हैं पसंद की हेल्प से। पाँच सात नौ, ये फिर से सात क्यों लिखा है, दस, ठीक है। और ये अपनी होगी मोटर सप्लाई, सभी को सप्लाई कर रही है बारहवीं, सिर्फ एक को छोड़ के पैलेटोग्लोसल। तो nerve supply के बाद अपनी नेक्स्ट हेडिंग थी क्लिनिकल की। तो क्लिनिकल में तुम्हें क्या ध्यान में रखना है, क्लिनिकल में तुम्हें एक तो ये ध्यान में रखो कि इंडिया के अंदर खास करके राजस्थान की साइड तंबाकू ज़्यादा खाते हैं, जिसकी वजह से ओरल कैंसर का चांसेस बढ़ जाता है। मतलब एक तो टंग का cancer, carcinoma, carcinoma of tongue ज़्यादा कॉमन है इंडिया में, क्योंकि इंडिया के अंदर तंबाकू जो लोग ज़्यादा खाते हैं और उसके कारण जीभ का कैंसर होता है। तो एक तो क्लिनिकल में ये पॉइंट लिख सकते हो, दूसरा पॉइंट क्या लिख सकते हो, दूसरा पॉइंट ये लिख सकते हो कि एक मसल पड़ी थी अपने पीछे की तरफ, सॉरी आगे की तरफ, कौन सी थी, जीनोग्लोसल। तो जीनोग्लोसस, जीनोग्लोसस, तो जीनोग्लोसस का मतलब क्या है कि आगे जो जीनो ट्यूबरकल था मैंडिबल का, वहां से जीभ को जोड़ रही है। तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट हो रही थी, इसका फंक्शन क्या बताया था मैंने कि ये टंग को क्या कर रही है, आगे प्रोट्रूड कर रही है। ये जब कॉन्ट्रैक्ट होगी तो जीभ बाहर आती है अपनी, तो बाहर आ रही है। तो अगर मान लो मेरे को किसी हेड एंड नेक की सर्जरी करनी है और उस चीज़ के अगर मैं एनेस्थीसिया देते टाइम अगर मान लो एनेस्थीसिया दे दिया और ये मसल पैरालाइज हो गई, ये मसल की अगर पैरालाइज हो गई, एनेस्थीसिया काम ही पैरालाइज करना है ना, ये मसल अगर पैरालाइज हुई तो टंग गले में गिर जाएगी। तो गले में अगर टंग पीछे गिर गई, अब इंसान है तो नहीं, उसका जीभ पे तो कंट्रोल है नहीं, जीभ तो आगे ला नहीं पाएगा क्योंकि एनेस्थीसिया का असर है, तो वो बंदा एस्फिक्सिया के कारण मर जाएगा, मतलब कि सांस न लेने के कारण मर जाएगा। इसीलिए क्या करते हैं, एनेस्थीसिया देते टाइम लंग को, सॉरी टंग को बाहर ऐसे खींचते हैं, बाहर खींच के उसके बाद एनेस्थीसिया देते हैं ताकि टंग पीछे फॉल ना हो। तो ये यहाँ पे इसकी clinical anatomy भी खत्म होती है। इसी के साथ अपना टंग का टॉपिक खत्म होता है। Thank you.